Welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम आपको पाठ्य योजना किस प्रकार बनाई जाती है इसके लिए वीडियो लेकर आए हैं। अगर आप बीएड या बीटीसी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो उपयोगी हो सकती है। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल वाले सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे वाले आइकन को भी दबा दीजिए और उस पर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले हो सके। सबसे पहले आप अपने महाविद्यालय का नाम लिखते हैं जहाँ पे आपकी टीचिंग लगी हुई है। उसके बाद अगर आप अध्यापक हैं तो अध्यापक का नाम, अगर अध्यापिका हैं तो अध्यापिका का नाम। उसके बाद हम दिनांक, कक्षा वर्ग, विषय, उप विषय, कालांश और अवधि का एक ओवरव्यू खाका खींचते हैं। इसको आपको ब्लैक बोर्ड पर भी करना रहता है। आप उसी में सब कुछ अच्छे से लिखते हैं कि आप किस कक्षा में पढ़ा रहे हैं, किस डेट को पढ़ा रहे हैं, कौन सा विषय है और कौन सा उसका उप विषय है। जो पाठ योजना होती है इसकी अवधि जो होती है वो 40 से 45 मिनट की होती है। आज हम विज्ञान विषय के लिए उप विषय है भौतिक विज्ञान और प्रकरण है प्रकाश के लिए लेसन प्लान बना के बताएंगे। उसके बाद सबसे पहले हम लिखते हैं सामान्य उद्देश्य। छात्रों में विज्ञान के प्रति रुचि उत्पन्न करना, छात्रों में क्रमबद्ध ढंग से कार्य करने की आदत डालना, छात्रों में आत्मनिर्भरता प्रदान करना, कार्य करके सीखने तथा सूक्ष्म निर्णय लेने की क्षमता प्रदान करना और छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करना। ये हमारा सामान्य उद्देश्य हो गया। उसके बाद विशिष्ट उद्देश्य ज्ञानात्मक होता है, छात्रों को प्रकाश के विषय में ज्ञान प्रदान करना। बोधात्मक, छात्र प्रकाश के विषय में समझ सकेंगे। प्रयोगात्मक, छात्र प्रयोग द्वारा इसको समझ सकेंगे। क्रियात्मक, छात्र प्रकाश के बारे में जानकारी प्राप्त कर अपने व्यवहारिक जीवन में अपना सकेंगे। उसके बाद सहायक शिक्षण सामग्री, इसमें टार्च, मोमबत्ती, बल्ब का मॉडल और पेपर चार्ट पर बनी हुई प्रकाश की किरणें। उसके बाद हम पूर्व ज्ञान लिखते हैं कि छात्रों को प्रकाश देने वाली वस्तुओं का पूर्व ज्ञान होता है। उसके बाद प्रस्तावना के प्रश्न, इसमें हम क्रम संख्या, छात्र अध्यापक कथन और छात्र छात्रा के कथन लिखते हैं। हम बच्चों से पहले क्वेश्चन करेंगे पूर्व ज्ञान से संबंधित कि अंधेरे कमरे में वस्तुओं को देखने के लिए हम क्या करते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर हम अंधेरे कमरे में वस्तुओं को देखने के लिए टार्च, मोमबत्ती या बल्ब जलाते हैं। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि टार्च, मोमबत्ती, बल्ब से हमें क्या मिलता है, तो बच्चे बताएंगे सर इससे हमें प्रकाश मिलता है। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश से आप क्या समझते हैं। अब यह जो है बच्चों के लिए समस्यात्मक क्वेश्चन हो गया, वो खामोश हो जाएंगे। उसके बाद हम उद्देश्य कथन करेंगे कि छात्रों आज हम प्रकाश पाठ के विषय में विस्तार से अध्ययन करेंगे। उसके बाद पाठ प्रस्तुतिकरण, इसमें शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापक कथन, छात्र छात्रा के कथन। शिक्षण बिंदु में हम प्रकाश के स्रोत लिखेंगे। उसके बाद हम विकासात्मक क्वेश्चन करेंगे पहले बच्चों से कि प्रकाश के प्राकृतिक स्रोत का नाम बताइए, तो बच्चे बताएंगे सर प्रकाश का प्राकृतिक स्रोत जो है वो सूर्य है।
उसके बाद हम मानव निर्मित प्रकाश के स्रोत का नाम बताएंगे तो बच्चे बताएंगे सर टॉर्च, मोमबत्ती, बल्ब, लैंप आदि। उसके बाद हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश स्रोत से आप क्या समझते हैं, वे बच्चे नहीं बता पाएंगे। उसके बाद हम अब स्पष्टीकरण देंगे। यह जो पाठ योजना है हर्बर्ट के पंचपदीय प्रणाली के आधार पर बनाया गया है, क्योंकि पाठ योजना हमारे जो विश्वविद्यालय है उसमें इसी के आधार पर ही होता है। उसके बाद हम स्पष्टीकरण करेंगे कि अंधेरे कमरे में देखने के लिए हम टॉर्च, मोमबत्ती, बल्ब या लैंप जलाते हैं। ये सभी वस्तुएं प्रकाश के स्रोत हैं। सूर्य, तारे, जुगनू ये सब प्रकाश के प्राकृतिक स्रोत हैं। सूर्य प्रकाश का सबसे बड़ा सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण स्रोत है। जो वस्तुएं स्वयं प्रकाश उत्पन्न करते हैं उन्हें हम दीप्त वस्तुएं कहते हैं। चांदनी रात में चंद्रमा से प्रकाश मिलता है, परंतु चंद्रमा दीप्त वस्तु नहीं है क्योंकि यह स्वयं के प्रकाश उत्सर्जित नहीं करता है, यह सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होता है। जो वस्तुएं प्रकाश उत्पन्न नहीं करती उन्हें अदीप्त वस्तुएं कहते हैं। हम बच्चों से उसके बाद पुनः क्वेश्चन करेंगे कि दीप्त वस्तुएं किसे कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर जो वस्तुएं प्रकाश उत्पन्न करती हैं उन्हें दीप्त वस्तुएं कहते हैं। हम पुनः क्वेश्चन करेंगे कि अदीप्त वस्तुओं का नाम बताइए, तो बच्चे बताएंगे लकड़ी, मेज, कुर्सी, किताब। उसके बाद हम प्रकाश की किरण किसे कहते हैं बच्चों से क्वेश्चन करेंगे तो ये नहीं बता पाएंगे, ये समस्यात्मक क्वेश्चन हो गया। उसके बाद जो हम विषय वस्तु में प्रकाश की किरणें लिखेंगे। उसके बाद स्पष्टीकरण देंगे कि प्रकाश जिस मार्ग पर चलते हैं उसे प्रकाश का गमन पथ कहते हैं और प्रकाश गमन पथ की कल्पना अतिसूक्ष्म छिद्र यानी छोटे छिद्र से निकलने वाले प्रकाश से करते हैं, जिसे प्रकाश की किरणें कहते हैं। प्रकाश किरणें प्रकाश किरणों के समूह को प्रकाश किरण पुंज कहते हैं। बहुत दूर से आती हुई प्रकाश किरणें एक दूसरे के समांतर होती हैं। इस प्रकार की किरणें पुंज को समांतर किरण पुंज कहते हैं। किसी बिंदु प्रकाश स्रोत से निकलने वाली प्रकाश की किरणें उसके चारों ओर फैलती हुई जाती हैं। ऐसी किरणों को अपसारी किरण पुंज कहते हैं। जब प्रकाश की किरणें किसी एक बिंदु पर मिलती हैं तो ऐसे किरण पुंज को अभिसारी किरण पुंज कहते हैं। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश जिस मार्ग पर चलता है उसे क्या कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर प्रकाश जिस मार्ग पर चलता है प्रकाश का गमन पथ कहलाता है। हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश के किरणों के समूह को क्या कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर प्रकाश के किरणों को समूह को किरण पुंज कहते हैं। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश का संचरण कैसे होता है, तो ये समस्यात्मक क्वेश्चन हो गया। उसके बाद हम प्रकाश का प्रकाश की किरणों का संचरण के बारे में स्पष्टीकरण देंगे। हम बच्चों को कहेंगे कि प्रकाश जिस मार्ग पर चलता है उसे प्रकाश का गमन पथ कहते हैं। प्रकाश का गमन पथ अतिसूक्ष्म छिद्र यानी छोटे से किरण छोटे से छिद्र से निकलने वाले प्रकाश से होता है। उसके बाद हम प्रकाश किरणों के समूह को प्रकाश किरण पुंज कहते हैं। बहुत दूर से आते हुए प्रकाश किरणें एक दूसरे के समांतर होती हैं, ये सब मैंने पहले भी बताया है, पुनः बताएंगे। उसके बाद हम पुनः बच्चों से कहेंगे किसी बिंदु प्रकाश स्रोत से निकलने वाली जिन वस्तुओं से प्रकाश आर पार हो जाती है उसे पारदर्शी वस्तु तथा जिन वस्तुओं से प्रकाश आर पार नहीं होती है उसे अपारदर्शी वस्तु कहते हैं। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे प्रकाश का संचरण किसमें होता है, तो बच्चे बताएंगे सर प्रकाश का संचरण सीधी रेखा में होता है। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि जिन वस्तुओं से प्रकाश आर पार हो जाती है उसे क्या कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर जिन वस्तुओं से प्रकाश आर पार हो जाती है उन्हें पारदर्शी वस्तु कहते हैं। उसके बाद हम पुनः पुनरावृत्ति के क्वेश्चन करेंगे। इस हम बच्चों से पांच क्वेश्चन करेंगे कि दीप्त वस्तु किसे कहते हैं, अदीप्त वस्तु किसे कहते हैं, प्रकाश के प्राकृतिक स्रोत बताइए, जिस मार्ग पर प्रकाश चलता है उसे क्या कहते हैं, प्रकाश का संचरण किसमें होता है। हम जितना चीज़ कक्षा में बताए रहेंगे बच्चों को उसके लिए पुनरावृत्ति के क्वेश्चन करेंगे उसी में से। उसके बाद श्यामपट्ट सारांश, दीप्त वस्तु, सूर्य, जुगनू, इन सब के बारे में बताएंगे। निरीक्षण कार्य जो रहेगा अध्यापक द्वारा श्यामपट्ट सारांश का कार्य देकर पूरी कक्षा में भ्रमण करके छात्रों की समस्याओं के समाधान करेंगे। उसके बाद गृह कार्य, प्रकाश स्रोत के नाम लिख कर लाएं, किरणों के प्रकार याद कर आएंगे, हम ये बच्चों को गृह कार्य देंगे। उसके बाद सुझाव आलोचना, उसके बाद हस्ताक्षर निरीक्षक और हस्ताक्षर पर्यवेक्षक। सुझाव आलोचना में जो निरीक्षक रहेगा आपके शिक्षण में अगर कुछ कमियां रहेंगी तो उसके बारे में बताएगा। उसके बाद हस्ताक्षर निरीक्षक और हस्ताक्षर पर्यवेक्षक। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।